अध्याय चार। मोर को खिलाना यह वास्तव में एक आकर्षक नज़ारा था। बारह आलीशान पक्षी चौड़े पत्थर के बेलस्ट्रेड पर बैठे थे, या छत के साथ धीरे धीरे नाचते हुए। उनकी हरी और सुनहरी गर्दन पर सूरज चमक रहा था और उनके भव्य पंखों की महिमा व्यापक या समृद्ध ट्रेनों की तरह व्यापक थी उनके पीछे। शानदार प्राणियों के विपरीत उनकी युवा मालकिन थी। उसकी साधारण सुबह की पोशाक और फर छंटनी वाले हुड और मेंटल में, जब वो अपने हाथ से पालतू पालतू जानवरों को खिलाती थी, उनके काल्पनिक नामों को बुलाती थी, उनके मजाक पर हंसती थी और दिल से आनंद ले रही थी सर्दियों की धूप, ताजी हवा और चंचल शगल। जैसे ही ट्रेहर्न धीरे धीरे निकट आया, उसने उसे प्रेमी की आंखों से देखा और उसे अपनी दृष्टि में पहले से कहीं अधिक प्यारा और आनंदित पाया। उसने पूरे दिन पहले सावधानी से उससे किनारा कर लिया था, रात में जल्दबाजी में हाथ मिलाकर अलग हो गई थी और हमेशा की तरह पुस्तकालय में उसे सुप्रभात देने नहीं आई थी। उसने अभी तक बदलाव पर ध्यान नहीं दिया था, लेकिन अब अपनी चाची से अपने वादे को याद करते हुए उसने लड़की को यह बताने का संकल्प लिया कि वो उस रिश्ते को पूरी तरह से समझ गया है जो अब उनके बीच मौजूद था। सुप्रभात चचेरे भाई, यदि मैं यहाँ एक या दो बार मुड़ जाऊं तो क्या मैं तुम्हें दूर भगा दूं? उसने हर्षित स्वर में कहा, लेकिन आधी तिरस्कारपूर्ण दृष्टि से। उसने एक पल उसकी ओर देखा, फिर उसके पास पहले की तुलना में विस्तारित हाथ और गालों पर गुलाबी हो गई, जबकि उसकी खुली आंखें भर गईं और उसकी आवाज में एक देशद्रोही कांप रहा था, जैसा कि उसने कहा, उत्साह से, मैं एक पल के लिए खुद हो जाऊंगा, सब कुछ के बावजूद। मॉरिस, मुझे निर्दयी मत समझो, मुझे फटकार मत दो, या मेरी छुट्टी के लिए कहो कि मैं कहाँ हूँ। तुम मुझ में जो परिवर्तन देखते हो उसका एक कारण है। यह मौज नहीं है, यह आज्ञाकारिता है, मेरी प्यारी लड़की। मुझे यह पता है। मेरा मतलब इसके बारे में बोलना था और आपको दिखाना था कि मैं समझता हूँ एनॉन एक अच्छा साथी है, जैसा कि कोई भी आदमी आपके योग्य हो सकता है, और मैं आपको वो सारी खुशियां देना चाहता हूं जिसके आप हकदार हैं। क्या आप? और उसकी आंखों ने उसके चेहरे को गौर से देखा। हाँ, क्या आपको इसमें संदेह है? और उसने अपने प्यार को इतनी अच्छी तरह छुपाया था कि न तो चेहरा, न ही आवाज, न ही तरीके ने उसके संकेत को धोखा दिया। उसकी आंखें गिर गईं। एक बादल उसके स्पष्ट चेहरे के ऊपर से गुजर गया और उसने अपना हाथ वापस ले लिया, जैसे कि भूखी चिड़िया को सहलाने के लिए, जो धीरे से उसके पास रखी टोकरी को चोंच मार रही थी।
जैसे कि बातचीत को बदलने के लिए उसने चंचलता से कहा, बेचारा एगस, तुमने अपने अच्छे पंख खो दिए हैं और इसलिए सभी ने तुम्हें छोड़ दिया, सिवाय छोटे जूनों को छोड़कर, जो अपने दोस्तों को कभी नहीं भूलता। वहाँ, यह सब ले लो और आपस में बांट लो। त्रेहर्न मुस्कुराया और जल्दी से कहा, मैं एक मानव ऑगस हूँ और जब से मैंने अपना पंख खो दिया है, तब से तुम मेरे लिए एक छोटे से जूनो रहे हो। ऐसा ही बने रहो और तुम मुझे एक बहुत ही वफादार दोस्त पाओगे। मिलूँगा। और जैसे ही उसने उत्तर दिया, उसकी पुरानी मुस्कान वापस आ गई और उसकी आँखें फिर से उससे मिली। धन्यवाद। अब हम खुशी खुशी आगे बढ़ेंगे। मैं पुराने जीवन के बारे में नहीं पूछता या उम्मीद नहीं करता, यह असंभव है। मैं जानता था कि जब प्रेमी आएँगे तो दोस्त पृष्ठभूमि में पड़ जाएगा और मैं दूसरे स्थान पर रहने के लिए संतुष्ट हूँ, जहाँ मैं इतने लंबे समय से प्रथम रहा हूँ। यह मत सोचो कि तुम मेरी उपेक्षा करते हो। अपने प्रेमी के साथ खुश रहो, प्रिय। और जब तुम्हारे पास कोई सुखद मनोरंजन नहीं है, तो आओ और बूढ़े मॉरिस को देखें। उसने अपना सिर दूर कर लिया ताकि वो उसके गालों में गुस्से का रंग, उसकी आँखों में परेशानी न देख सके। और जब वो बोल रही थी तो यह कहना था, काश जैस्पर और मम्मा मुझे शांति से छोड़ देते। मुझे प्रेमियों से नफरत है और मुझे कोई नहीं चाहिए। अगर फ्रैंक चिढ़ाता है तो मैं एक कॉन्वेंट में जाऊँगा और इसलिए उससे छुटकारा पालूंगा। मॉरिस हंसे और अपना चेहरा अपनी ओर घुमाते हुए कहा, अपनी प्रेरक आवाज में, अपनी माँ को खुश करने के लिए पहले उसे एक परीक्षण दें। यह कोई नुकसान नहीं कर सकता है और आपका मनोरंजन कर सकता है। फ्रैंक पहले ही खो चुका है और जैसा कि आप दिल से भरे हुए हैं, क्यों न देखें कि आप उसके लिए क्या कर सकते हैं। तब मैं एक नया अध्ययन करूंगा और आपको इतनी याद नहीं करूंगा। आप बहुत दयालु हैं। मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। काश श्रीमती स्ट्रोडन आती, यदि वो आ रही होती। दो बजे मेरी सगाई है और अगर मैं तैयार नहीं हूं तो फ्रैंक दुखद लगेगा। वो मुझे बिलियर्ड सिखा रहे हैं और मुझे वास्तव में यह खेल पसंद है, हालाँकि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे ऐसा करना चाहिए। यह अच्छा लग रहा है। मुझे आशा है कि आप दोहरा पाठ सीखेंगे और एनन को दोनों में एक विनम्र शिष्य मिलेगा। आज सुबह तुम बहुत फीके हो। क्या तुम दर्द में हो, मॉरिस? ऑक्टेविया ने अचानक सहजता और उल्लास के स्वर को गिराते हुए पूछा।
जिसके तहत उसने अपनी परेशानी को छिपाने की कोशिश की थी। हाँ, लेकिन यह जल्द ही बीत जाएगा। श्रीमती स्त्रोडन आ रही हैं। मैंने उसे एक क्षण पहले हॉल के दरवाजे पर देखा था। अगर तुम जाना चाहो तो मैं उसे मोर दिखाऊँगा। वो बदलाव पर ध्यान नहीं देगी। मैं कहने की हिम्मत करता हूँ, क्योंकि आप उसे पसंद नहीं करते हैं, और मैं करता हूँ। नहीं, मुझे इस पर यकीन है। यह एक व्यवस्था थी। शायद, मैं समझता हूँ। मैं मेडमोसिले डी ट्रॉप नहीं खेलूँगा। लड़की की आँखों में अचानक आग चमक उठी। अचानक अवमानना उसके होंठों को जकड़ लिया, और अर्थ से भरी एक झलक उसके चचेरे भाई से दरवाजे तक गई, जहाँ श्रीमती स्त्रोडन प्रकट हुई, अपनी नौकरानी के लिए कुछ अतिरिक्त लपेटने की प्रतीक्षा कर रही थी। आपने चुराए गए नोट की ओर इशारा किया। आप उस शरारत को खेलने कैसे आए? तावी, ट्रेहरने ने शांति से पूछा। मैंने उसे कलश के नीचे रखते देखा। मैंने सोचा कि यह जैस्पर के लिए था, और मैंने इसे ले लिया, उसने साहसपूर्वक कहा। जैस्पर के लिए क्यों? मुझे बहुत पहले उनसे मिलने की बात याद आई, और उत्साह से उनकी सुंदरता का वर्णन किया, और आपने भी ऐसा ही किया। आपकी याददाश्त अच्छी है। मेरे पास उन लोगों के लिए सब कुछ है जिनसे मैं प्यार करता हूँ। मैंने अपने भाई से मिलने के उनके तरीके, उनके प्रति उनके समर्पण को देखा, और जब वे आग के सामने एक साथ हँसते हुए खड़े हुए, तो मुझे यकीन हो गया कि वो उन्हें फिर से आकर्षित करना चाहती हैं। फिर से, फिर उसने एक बार उसे मंत्रमुग्ध कर दिया। त्रेहरने से पूछा, यह जानने के लिए उत्सुक था कि जैस्पर ने अपनी बहन को कितना बताया था। उन्होंने हमेशा इसका खंडन किया और घोषणा की कि आप पसंदीदा थे, तो मेरे लिए नोट क्यों नहीं सोचा? उसने पूछा। मैं अब करता हूँ, तीखा जवाब था। लेकिन उसने आपको बताया कि यह प्रमुख के लिए था और इसे भेज दिया। उसने मुझे धोखा दिया। मुझे आश्चर्य नहीं है। मुझे खुशी है कि जैस्पर सुरक्षित है और मैं आपके सुखद भविष्य की कामना करता हूँ। अनैच्छिक गरिमा के साथ झुकते हुए ऑक्टेविया ने अपनी टोकरी नीचे रखी और श्रीमती स्त्रोडन के दूसरी दिशा में पहुँचते ही एक दिशा में चली गई। मैंने इसे अब किया है, ट्रेहरने ने कहा, गलिश फिगर से मुड़कर उस आलीशान प्राणी को देखने के लिए जो नीरव अनुग्रह के साथ उसकी ओर आ रहा था।
दीप्ति और वैभव श्रीमती स्त्रोडन बनी। उसने विलासिता का आनंद लिया और उसकी सुंदरता ने बहुत सी चीजें बना दी, जो एक सामान्य महिला में स्वाद से बाहर और बेतुकी होती। उसने खुद को लाल, नीले और सोने के असली पूर्वी जले हुए कपड़े में लपेट लिया था। उसके सिर पर खींचे गए हुड ने उसके अच्छे चेहरे को समृद्ध रंगों में फंसाया और महान गिल्ट टैसल्स उसके लहराते काले बालों के खिलाफ चमक गए। उसने इसे अनुग्रह के साथ पहना और वस्त्र का बर्बर वैभव उसका कुआँ बन गया। ताजी हवा ने उसके गालों को एक नाजुक रंग से छुआ। उसकी आमतौर पर उदास आँखें अब चमकीली थीं और उसके होठों को अलग करने वाली मुस्कान खुशी से भरी थी। आपका स्वागत है, क्लियोपेट्रा, त्रेहर्न रोया, हँसी को दबाने में कठिनाई के साथ, क्योंकि मोर चिल्लाए और उसकी चिलमन के सरसराहट के आयाम से पहले भाग गए। मैं आपको वारसो के थेडियस कहकर जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि आप अपने पीले, आक्रामक चेहरे और अपने शानदार फर के साथ बहुत रोमांटिक और पोलिश दिखते हैं, उसने जवाब दिया, क्योंकि वो उसकी आँखों में बहुत स्पष्ट रूप से व्यक्त प्रशंसा के साथ उसके पास रुक गई थी। त्रेहर्न ने इस लुक को नापसंद किया और अचानक कहा, जैसा कि उसने उसे रोटी की टोकरी की पेशकश की, मैंने अपने चचेरे भाई का निपटान किया है और मोरों का सम्मान करने की पेशकश की है। वे यहाँ हैं, क्या तुम उन्हें खिलाओगे? नहीं, धन्यवाद, जैसा कि आप जानते हैं, मुझे पक्षियों की कोई परवाह नहीं है। मैं तुमसे बात करने आया था, उसने अधीरता से कहा। मैं आपकी सेवा में हूँ। मैं आपसे एक या दो प्रश्न पूछना चाहता हूँ, क्या इसकी अनुमति है? किस आदमी ने कभी श्रीमती स्त्रोडन के अनुरोध को अस्वीकार कर दिया? नहीं, कोई तारीफ नहीं। आपसे वे केवल व्यंग्यात्मक चोरी हैं। विदेश में मुझे धोखा दिया गया था और उस बूढ़े आदमी से जल्दबाजी में शादी कर ली। मुझे सच में बताएँ कि चीजें कैसी हैं। जैस्पर के पास सब कुछ है, मेरे पास कुछ नहीं है। मैं इससे खुश हूँ। हार्दिक भाषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप कम से कम ईमानदारी से तो बोलिए, उन्होंने कटुता से कहा। मैं करता हूँ मॉरिस, मैं करता हूँ। मुझे इसे साबित करने दो। ट्रेहन की कुर्सी कटघरा के पास थी। श्रीमती स्त्रोडन नक्काशीदार रेलिंग पर झुकी हुई थीं। उनकी पीठ घर की ओर थी और उनके चेहरे पर एक लंबा कलश लगा हुआ था।
उसकी ओर देखते हुए उसने तेज़ी से और नीची गति से कहा, तुमने सोचा था कि मैं तुम्हारे और जैस्पर के बीच झूल रहा था। जब हम दो साल पहले अलग हो गए थे। मैंने किया, लेकिन यह शीर्षक और भाग्य के बीच नहीं था जिससे मुझे हिचकिचाहट हुई। यह कर्तव्य और प्रेम के बीच था। मेरे पिता, एक प्यारे, मूर्ख बूढ़े, ने मुझे एक महिला को देखकर अपना दिल लगा दिया था। मैं उसका सब कुछ था। मेरी सुंदरता उसकी प्रसन्नता थी, और कोई भी बिना शीर्षक वाला व्यक्ति मेरे योग्य नहीं समझा जाता था। मैं उससे बेपनाह प्यार करता था। आप इस पर संदेह कर सकते हैं, यह जानकर कि मैं कितना स्वार्थी, लापरवाह और व्यर्थ हूँ, लेकिन मेरे पास एक दिल है, और बेहतर प्रशिक्षण के साथ एक बेहतर महिला थी। कोई बात नहीं, अब बहुत देर हो चुकी है। आगे मेरे पिता, मैं तुमसे प्यार करता था। नहीं, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारी आँखों में अपने आप को साफ कर दूँगा। मेरा मतलब जनरल के लिए कोई गलत नहीं है। वो दयालु, कृपालु, उदार है। मैं उसका सम्मान करता हूँ, मैं आभारी हूँ, और जब तक वो जीवित रहेगा, मैं उसके प्रति सच्चा रहूँगा। तो अब चुप हो जाओ, अतीत को याद मत करो। एडिट, इसे सोने दो, हमारे दोनों खातिर, ट्रेहर्न ने शुरू किया, लेकिन उसने उसे बेरहमी से चेक किया। यह होगा जब मैं कर रहा हूँ। मैं तुमसे प्यार करता था, मॉरिस, क्योंकि सभी समलैंगिक, निष्क्रिय, आनंद चाहने वाले पुरुषों में से मैंने अपने बारे में देखा, केवल आप ही थे जो समय की मूर्खता से परे एक विचार रखते थे। अपने जीवन की प्रतीत होने वाली तुच्छता के तहत कुछ महान, वीर और सत्य निहित है। मैंने महसूस किया कि आपका एक उद्देश्य था, कि आपका वर्तमान मूड अस्थायी था, एक युवक की छुट्टी, उसके जीवन का वास्तविक कार्य शुरू होने से पहले। इसने मुझे आकर्षित किया, इसने मुझे जीता, क्योंकि उस समय तूने जो छोटा सा ध्यान दिया, उसमें भी और किसी मनुष्य ने यत्न नहीं किया। मुझे तुम्हारा सम्मान चाहिए था। मैं आपका प्यार अर्जित करना चाहता था, आपके जीवन को साझा करना चाहता था, और यह साबित करना चाहता था कि मेरे उपेक्षित स्वभाव में भी एक महान भविष्य द्वारा एक तुच्छ अतीत को रद्द करने की शक्ति थी। ओह, मॉरिस, क्या आपने एक सप्ताह और रुका था? मुझे कभी भी वो दुखी नहीं होना चाहिए था जो मैं हूँ।
वहाँ उसकी आवाज़ लड़खड़ा गई और विफल हो गई, क्योंकि खोए हुए प्यार, शांति और खुशी की सारी कड़वाहट उस विस्मयादिबोधक के दयनीय जुनून में लग रही थी। वो रोई नहीं, क्योंकि आंसुओं ने शायद ही कभी उसकी उन दुखद आँखों को मंद कर दिया हो। लेकिन उसने अपने हाथों को नीरस निराशा में घुमाया और नीचे ठंड से झुलसे बगीचों में देखा, जैसे कि उसने वहाँ अपने स्वयं के बर्बाद जीवन का एक सच्चा प्रतीक देखा हो। ट्रेहन ने एक शब्द नहीं कहा, लेकिन सर जैस्पर की दूर की आकृति की ओर लगभग भयंकर नज़र से अपने दांत सेट किए, जो एक स्मृति या देखभाल से मुक्त होकर उल्लापूर्वक सवारी कर रहे थे। जल्दी से श्रीमती स्ट्रोडन ने कहा, मेरे पिता ने भीख मांगी और मुझे अपने चचेरे भाई को चुनने की आज्ञा दी। मैं उसका दिल नहीं तोड़ सका और उसे नर्म करने की उम्मीद में समय मांगा। जब मैं प्रतीक्षा कर रहा था, उस रहस्यमय प्रसंग ने आपको पेरिस से भगा दिया और फिर मलबे, बीमारी और अफवाह आई कि बूढ़े सर जैस्पर ने दोनों भतीजों को बेदखल कर दिया था। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम मर रहे हो और मैं अपने पिता के हाथों में एक निष्क्रिय साधन बन गया। मैंने आपके चचेरे भाई को वापस बुलाने और स्वीकार करने का वादा किया था, लेकिन बूढ़े व्यक्ति की मृत्यु हो जाने से पहले ही हो गई। और फिर मुझे परवाह नहीं थी कि मेरा क्या हुआ। जनरल स्ट्रोडन मेरे पिता के मित्र थे। उसने मुझ पर दया की। उसने मेरी उजाड़, बेसहारा स्थिति, मेरी निराशा और लाचारी देखी। उसने मुझे दिलासा दिया, कायम रखा और मुझे बचाया। मैं आभारी था, और जब उसने अपने मन और घर को मुझको भेंट किया, तब मैंने उनको ग्रहण किया। वो जानता था कि मेरे पास देने के लिए प्रेम नहीं है, लेकिन एक दोस्त के रूप में, एक बेटी के रूप में, मैं खुशी खुशी उसकी सेवा करूँगा और उसके गिरते हुए वर्षों को जितना हो सके उतना खुशहाल बनाऊँगा। जब मैंने सुना कि तुम जीवित, पीड़ित और गरीब हो, तो सब कुछ समाप्त हो गया। मैं तुम्हारे लिए आने और जीने के लिए तरस रहा था। मेरे नए बंधन तब भारी बेड़ियाँ बन गए। मेरी दौलत ने मुझ पर अत्याचार किया और मैं दोगुना मनहूस था क्योंकि मैंने अपनी परेशानी बताने की हिम्मत नहीं की और इसने मुझे लगभग पागल कर दिया। मैंने तुम्हें अब देखा है। मुझे पता है कि तुम खुश हो। मैं आपके चचेरे भाई के प्यार को पढ़ता हूँ और आपके लिए एक शांतिपूर्ण जीवन देखता हूँ।
इससे मुझे संतुष्ट होना चाहिए और मुझे इसे जितना हो सके सहन करना सीखना चाहिए। वो रुकी, बेदम और पीली, और छत के साथ तेज़ी से चली, जैसे कि उसके पास होने वाले आंदोलन को छिपाने या नियंत्रित करने के लिए। त्रेहर्न अभी भी चुप बैठा था, लेकिन उसका दिल उसके भीतर उछल पड़ा। जैसा उसने सोचा, वो देखती है कि ऑक्टेविया मुझसे प्यार करती है। एक महिला की आँख दूसरे में प्यार का पता लगाने के लिए तेज होती है, और वो दावा करती है कि मैं क्या उम्मीद करना शुरू करता हूँ। मेरे चचेरे भाई का तरीका अभी एनॉन के प्रति उसकी नापसंदगी, मेरे साथ उसकी नई शर्म, यह सच हो सकता है। और अगर यह है, स्वर्ग मेरी मदद करो, मैं क्या कह रहा हूँ? मुझे आशा नहीं करनी चाहिए, न इच्छा, न स्वप्न, मुझे त्याग करना चाहिए और भूल जाना चाहिए। उसने अपना सिर अपने हाथ पर टिका लिया और इतना स्थिर बैठ गया कि श्रीमती स्त्रोडन फिर से उसके साथ हो गई। पीला, लेकिन शांत और आत्मनिर्भर। जैसे जैसे वो पास आती गई, उसने उसका रवैया, उसके चेहरे की कड़वी उदासी और उसके भीतर आशा जगाई। शायद वो गलत थी, शायद वो अपने चचेरे भाई से प्यार नहीं करता था, शायद वो अभी भी अतीत को याद करता है और अभी भी उस दिल के नुकसान के लिए पछताता है जिसे उसने अभी अभी उसके सामने रखा था। उसका पति असफल हो रहा था और किसी भी दिन उसकी मृत्यु हो सकती है। और फिर स्वतंत्र, अमीर, सुंदर और युवा, वो त्रिहर्न, असहाय, गरीब और महत्वाकांक्षी के लिए क्या नहीं बन सकती है? अपने सभी दोषों के साथ वो उदार थी, और इस तस्वीर ने उसके फैंस को मंत्रमुग्ध कर दिया, उसके दिल को गर्म कर दिया और उसके दर्द को शांत कर दिया। मॉरिस, उसने धीरे से कहा, उसके पास फिर से रुक गया। अगर मैं आपसे और आपकी आशाओं में गलती करता हूँ, तो यह इसलिए है क्योंकि मैंने अपने लिए कुछ भी पूछने की हिम्मत नहीं की है। परंतु यदि कभी ऐसा समय आए जब मुझे देने या सहायता करने की स्वतंत्रता हो, तो मुझसे कुछ मांगो, और वो आनंद से तुम्हारा है। उसने उसे समझा, उस पर दया की, और यह देखते हुए कि उसे दूर की आशा में सांत्वना मिली, उसने उसे उसका आनंद लेने दिया, जबकि वो कर सकती थी। गंभीरता से, फिर भी कृतज्ञतापूर्वक उसने बात की और एक आवेगपूर्ण इशारे से उसकी ओर बढ़ाए गए हाथ को दबाया।
हमेशा की तरह उदार, एडिट और तेजी से स्पष्ट। आपकी ईमानदारी, आपकी दया और एक बार आपने मुझे जो स्नेह दिया, उसके लिए धन्यवाद। मैं कहता हूँ, एक बार, अभी के लिए कर्तव्य, सच्चाई और सम्मान हमें एक दूसरे से रोकते हैं। मेरा जीवन एकांत होना चाहिए, फिर भी मैं करने के लिए काम ढूंढूँगा और संतुष्ट रहना सीखूँगा। आप उस अच्छे बूढ़े व्यक्ति के प्रति पूरी श्रद्धा रखते हैं जो आपसे प्यार करता है और उसे विफल नहीं करेगा। मुझे यकीन है, भविष्य और अतीत को छोड़ दें, लेकिन आइए हम वर्तमान को वो बनाएँ जो वो हो सकता है, क्षमा करने और भूलने का समय, दिल थामने और नए सिरे से शुरू करने का। क्रिसमस ऐसे संकल्पों के लिए एक उपयुक्त समय है और हमारी जैसी मित्रता का जन्म हो सकता है। उसके लहजे और तौर तरीके से उसे कुछ लगा और उसे कोमल आश्चर्य से देखते हुए उसने कहा, तुम कितनी बदल गई हो। क्या आपको मुझे यह बताने की जरूरत है? और उसने अपने असहाय अंगों को धैर्य की कड़वी लेकिन दयनीय दृष्टि से देखा। नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा मतलब मन से है, शरीर से नहीं। एक बार जब आप समलैंगिक और लापरवाह थे, जैस्पर की तरह उत्सुक और उग्र थे, अब आप गंभीर और शांत या हंसमुख और बहुत दयालु हैं। फिर भी बीमारी और नुकसान के बावजूद आप उस आदमी से दोगुने लगते हैं जो आप थे, और कुछ सम्मान, साथ ही प्रशंसा और प्यार जीतता है। अंतिम शब्द के रूप में भरी उसकी काली आँखें उसके होठों को छोड़ गई और उसके चेहरे पर एक छुआ हुआ दिल की सुंदरता चमक उठी। मॉरिस ने तेजी से देखा, अचानक गंभीरता से पूछा, क्या आप इसे देख रहे हैं? तब यह सच है। हाँ, मैं बदल गया हूँ। भगवान का शुक्र है। और उसने किया है। कौन? अपने साथी से ईर्ष्या से मांग की। ऑक्टेविया, अनजाने में, फिर भी निश्चित रूप से उसने मेरे लिए बहुत कुछ किया है और नुकसान और दुख का यह वर्ष मेरे जीवन का सबसे सुखद, सबसे लाभदायक वर्ष रहा है। मैंने अक्सर सुना है कि कष्ट सबसे अच्छे शिक्षक थे और मैं अब इसे मानता हूँ। श्रीमती स्ट्रोडन ने उदास होकर अपना सिर हिलाया। हर बार नहीं, वे कुछ के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन प्रचार मत करो मॉरिस। मैं अभी भी एक पापी हूँ, हालाँकि आप संतत्व की ओर झुकाव रखते हैं। और मेरे पास पूछने के लिए एक और प्रश्न है। ऐसा क्या था जो आपको और जैस्पर को अचानक पेरिस से दूर ले गया कि मैं आपको कभी नहीं बता सकता, तब मैं इसे अपने लिए खोज लूँगा। यह असंभव है। एक दृढ़ निश्चयी महिला के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। आप इस रहस्य को रखने वाले दो व्यक्तियों से न तो मरोड़ सकते हैं, न आश्चर्य कर सकते हैं और न ही रिश्वत दे सकते हैं। मैं आपसे विनती करता हूँ कि इसे आराम करने दें। त्रेहरने ने गंभीरता से कहा, मेरे पास एक सुराग है और मैं इसका पालन करूँगा, क्योंकि मैं निश्चय जानता हूँ कि कुछ तो गड़बड़ी है। और तुम हो, प्रिय श्रीमती स्ट्रोडन, क्या आप पक्षियों से इतने मोहक हैं कि आप अपने साथी को भूल जाते हैं? या एक साथी के साथ इतने मोहित हो जाते हैं कि आप पक्षियों को भूल जाते हैं? जैसे ही अचानक सवाल ने दोनों को चौंका दिया। रोज टैलबोट छत के साथ आए। होली से भरे हाथ और एक हंसमुख शरारत से भरा चेहरा। जैसे ही वो गायब हो गई। मैं तवी को बता दूँ कि मोर को खिलाना प्रेमियों के लिए एक सुखद मनोरंजन है। वो और मिस्टर एनन ने इसे बेहतर तरीके से आजमाया था। सॉसी जिप्सी, म्यूटेड ट्रेहन। लेकिन श्रीमती स्त्रोडन ने दोहरे अर्थ वाली मुस्कान के साथ कहा, कई सच्चे शब्द मज़ाक में बोले जाते हैं।